मध्य प्रदेश में बीजेपी के राज्यसभा उम्मीदवारों ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। आपको बता दें कि नामांकन दाखिल करते वक्त प्रत्याशियों के साथ मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा और प्रदेश संगठन महामंत्री हितानंद शर्मा समेत कई बीजेपी नेता मौजूद रहे। वहीं नामांकन भरने से पहले सीएम मोहन यादव से मुख्यमंत्री निवास पर बीजेपी से राज्यसभा के लिए नामांकित बाल संत उमेशनाथ महाराज ने भेंट की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने उमेशनाथ महाराज को शॉल के साथ श्रीफल भेंट किया। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में राज्यसभा इलेक्शन का निर्वाचन निर्विरोध होना है। जानकारी के लिए बता दें कि MP में पाँच सीटें खाली हैं, जिनमें से चार सीटें बीजेपी की हैं तो वहीं एक कांग्रेस की है। बंशीलाल गुर्जर, एल मुर्गन, माया नरोलिया और उमेश महाराज बीजेपी के सांसद होंगे। वहीं कांग्रेस से अशोक सिंह राज्यसभा सांसद होंगे। अब आते हैं छत्तीसगढ़ से आई खबर की तरफ। छत्तीसगढ़ विधानसभा में स्कूल शिक्षा, उच्च शिक्षा, पर्यटन, संस्कृति, धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व संसदीय कार्य मंत्री बृजमोहन अग्रवाल के विभाग के लिए वित्तीय वर्ष 2024-25 हेतु आठ हजार आठ सौ उनासी करोड़ एक लाख उनचास हजार रुपए की अनुदानें मांगे सर्वसम्मति से पारित की गई। इसमें स्कूल शिक्षा विभाग के लिए सात हजार तीन सौ सत्तासी करोड़ छियासठ लाख बत्तीस हजार रुपए, उच्च शिक्षा के लिए एक हजार उनचास करोड़ आठ लाख नब्बे हजार रुपए, पर्यटन के लिए 218 करोड़ चार लाख चालीस हजार रुपए, संस्कृति विभाग के लिए 90 करोड़ पचास लाख उनतालीस हजार रुपए, धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व के लिए उनचास करोड़ बीस लाख रुपए और राज्य विधानमंडल के लिए चौरासी करोड़ इक्यावन लाख अठारह हजार रुपए की राशि शामिल है। शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि प्रदेश के स्कूलों में तैंतीस हजार से अधिक पदों पर शिक्षकों की सीधी भर्ती की जाएगी। इनमें व्याख्यात के 2524 पद, शिक्षक के आठ सौ चौरानवे पद और सहायक शिक्षक के 22,341 पद शामिल हैं। बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि प्रदेश के विश्वविद्यालयों एवं महाविद्यालयों में 4,200 से अधिक रिक्त पदों पर शीघ्र भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। इनमें प्राध्यापक के पाँच सौ पंचानवे, सहायक प्राध्यापक के 2,150, क्रीड़ा अधिकारी के 130, ग्रंथपाल के 130 एवं तृतीय श्रेणी के 350 और चतुर्थ श्रेणी के 930 पद शामिल हैं।